हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है my KC point में। फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे lucent GK History का Practice Set नंबर 34 और इसके पहले जितने भी Practice Set अपलोड हुए हैं सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं या Playlist में जाकर देख सकते हैं। फ्रेंड्स, इसमें जितने भी प्रश्न होंगे सभी प्रश्न मुगल शासन व्यवस्था से प्रश्न होंगे। पहला प्रश्न है, मुगल शासन काल में मंत्री परिषद को क्या कहा जाता था? तो जब मुगलों का काल था, मुगलों का समय था, तो उस समय मंत्री परिषद को इनके द्वारा विजारत कहा जाता था। फ्रेंड्स, बाबर के शासन काल में वजीर पद जो था वह भी काफी महत्वपूर्ण था। फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बनेंगे उस इंपॉर्टेंट फैक्ट से संबंधित भी इसमें प्रश्न दे दिया गया है ताकि आने वाले एग्जाम्स में एक भी प्रश्न न छूटे। नेक्स्ट प्रश्न है, किसके शासन काल में वजीर पद काफी महत्वपूर्ण था? तो बाबर के काल में वजीर पद काफी महत्वपूर्ण था। नेक्स्ट प्रश्न है, जब कभी सदर न्याय विभाग के प्रमुख का कार्य करता था तब उसे क्या कहा जाता था? तब उसको काजी कहा जाता था। फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि सम्राट के बाद शासन के कार्यों को संचालित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी वकील होता था, जिसको कर्तव्यों को अकबर ने दीवान या सदर, उस सदर एवं अमीर सम्मन में विभाजित कर दिया था। नेक्स्ट प्रश्न है, सम्राट के घरेलू विभागों का प्रधान क्या कहलाता था? तो मीर समा कहलाता था। जो सम्राट के घरेलू विभागों के प्रधान होते थे उनको मीर समा कहा जाता था। नेक्स्ट प्रश्न है, मुगल काल में सूचना एवं गुप्तचर विभाग का प्रधान क्या कहलाता था? तो दरोगा ए डाक चौकी कहलाता था। नेक्स्ट प्रश्न है, मुगल काल में प्रशासन की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती थी? तो मुगल काल में प्रशासन की सबसे छोटी इकाई ग्राम कहलाती थी। फ्रेंड्स, इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं सभी प्रश्नों को डिस्कस करेंगे और इसमें का अधिकांश प्रश्न प्रीवियस ईयर में पूछे हुए प्रश्न हैं और कुछ प्रश्न ऐसे भी हैं जो कि नेक्स्ट एग्जाम में आने की संभावना है। तो इन सभी सेट को आप अच्छे से प्रैक्टिस करें। नेक्स्ट प्रश्न है कि मुगल काल में रुपये की सर्वाधिक ढलाई किसके समय में हुई? तो औरंगजेब के समय में रुपये की रुपये की ढलाई बहुत अधिक हुआ था और औरंगजेब के समय में समद खान ने सर्वाधिक 31 वर्षों तक दीवान के पद पर कार्य किया था। नेक्स्ट प्रश्न है, आना सिक्के का प्रचलन किसने करवाया? तो ये आना सिक्के का प्रचलन शाहजहां के द्वारा करवाया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, मुगल कालीन अर्थव्यवस्था का आधार क्या था? तो चांदी का रुपया मुगल कालीन अर्थव्यवस्था का प्रमुख आधार था। नेक्स्ट प्रश्न है।
औरंगजेब के चिकित्सक कौन थे? तो औरंगजेब के चिकित्सक फ्रांसीसी यात्री फ्रांकोइस वर्नियर यह औरंगजेब के चिकित्सक थे। नेक्स्ट प्रश्न है, सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में हिंदू मंदिरों को तोड़ने का आदेश कौन दिया था? तो औरंगजेब ने ही सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में हिंदू मंदिरों को तोड़ने का आदेश दे दिया था। नेक्स्ट प्रश्न है, औरंगजेब के समय हुए जाट विद्रोह का नेतृत्व कौन किया था? तो गोकुला और राजा राम के द्वारा इसका विद्रोह किया गया था, जाट विद्रोह का नेतृत्व किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, औरंगजेब किस धर्म को मानता था? तो औरंगजेब सुन्नी धर्म को मानता था। नेक्स्ट प्रश्न है, औरंगजेब के गुरु कौन थे? तो औरंगजेब के गुरु पीर मुहम्मद हमीम औरंगजेब के गुरु थे। पीर मुहम्मद हकीम औरंगजेब के गुरु थे। नेक्स्ट प्रश्न है, शाहजहां के शासनकाल का राजकवि कौन था? तो कलीम शाहजहां के शासनकाल का राज कवि था। फ्रेंड्स, इसमें जितने भी प्रश्न दिए गए हैं सभी प्रश्न मुगल साम्राज्य से संबंधित प्रश्न दे दिए गए हैं, क्योंकि मुगल साम्राज्य से संबंधित जितने प्रश्न एग्जाम्स में पूछे गए हैं या पूछे जाने की संभावना है उन सभी प्रश्नों को इसमें दिया गया है। फ्रेंड्स, इस सेट को प्रैक्टिस करने के साथ साथ आप लूसेंट बुक से थ्योरी भी पढ़ सकते हैं। यदि आप वहां से थ्योरी पढ़ेंगे और इस सेट को प्रैक्टिस करेंगे तो आपको साथ साथ क्वेश्चंस याद हो जाएगा। फ्रेंड्स, मुगल साम्राज्य में शेर शाह के द्वारा भू राजस्व हेतु अपनाई जाने वाली पद्धति राई का उपयोग अकबर ने भी किया था और अकबर के द्वारा करोरी नामक अधिकारी की नियुक्ति पंद्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में की गई थी। इसे अपने क्षेत्र को एक करोड़ दाम वसूल करना होता था। इस अधिकारी का काम क्या होता था? तो अपने क्षेत्रों से एक करोड़ दाम वसूल करना। फ्रेंड्स, हम आशा करते हैं कि यह वीडियो आपको समझ आई होगी और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। क्योंकि।